हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो स्वागत है आपका आज Renus kitchen में। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ गेहूँ के आटे का बहुत ही हेल्दी नाश्ता। ये आप सुबह नाश्ते में या फिर बच्चों के साथ टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है। इसमें हम लोग एक कप गेहूँ का आटा डालेंगे। गेहूँ का आटे को छान लिया है और उसी के साथ चार चम्मच चावल का आटा डाल देंगे। आप चावल के आटे की जगह रवा भी यूज़ कर सकते हैं। और उसी के साथ हम लोग यहाँ पर डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक गाजर बारीक खींचकर, एक टोमेटो बारीक कट करके और एक मीडियम साइज़ का प्याज इसे भी बारीक कट कर लिया है। और उसी के साथ एक हरी मिर्च डालेंगे। आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक इंच अदरक का टुकड़ा इसे खींचकर और थोड़ा सा हरा धनिया, इन सबको पहले मिक्स कर दे। और अब इसमें हम लोग थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक पतला सा डो बना लेंगे। पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। आप इसमें अपनी पसंद की सब्जियों को बारीक कट करके डाल सकते हैं, जैसे कि पालक या फिर मेथी। मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया था, मैंने उसका पूरा यूज़ कर लिया है। तो इस कंसिस्टेंसी का हमें डो चाहिए, एक कप गेहूँ के आटे के लिए एक गिलास पानी। तो अब हम इसमें लास्ट में नमक डालेंगे ताकि पानी डालने के बाद हमें नमक का अंदाज़ा आ सके। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल दिया है। अब इस बैटर को मिक्स कर दे। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी ना बहुत गाढ़ी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतली। तो अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। तो 10 मिनट बाद गैस पर एक तवा गरम करने के लिए रख दे। तवा गरम हो जाने पर उसमें तेल डालकर इस तरह से स्प्रेड कर दे। तो ये बनाने से पहले इस तरह से पहले इसे मिक्स करना है हर बारी। और उसके बाद हम लोग इस बैटर को एक चम्मच इस पर डाल देंगे तवे पर। और ये प्रोसेस हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही करनी है। हमें बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, नहीं तो ये कच्चे रह जाएँगे। और अब इसे दो से तीन मिनट तक गैस पर ही अच्छे से पकने दे। दो से तीन मिनट बाद अब इसे साइड से निकालते हुए दूसरी साइड से पलट दे। आप देख सकते हैं ये कितनी आसानी से निकल रहा है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब इसे दूसरी साइड से भी दो से तीन मिनट के लिए क्रिस्पी होने दें। अब दो तीन मिनट बाद ये अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लें और फिर से तवे पर थोड़ा सा तेल डालकर बाकी के बचे हुए डोसे भी इसी तरह से बना लेंगे। अब फिर से ये आटे का डोसा डालने से पहले इस बैटर को चम्मच से मिक्स कर लिया है और अब एक चम्मच इस पर डालकर इसे भी उसी तरह से बना लें जैसे आपने पहला डोसा बनाया है।
तो हमारा दूसरा डोसा भी बनकर तैयार है, इसे भी उसी प्लेट में निकाल लें। आप देख सकते हैं इसका कलर दोनों साइड से कितना अच्छा आया।
और
आप देख सकते हैं ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और खाने में भी उससे ज़्यादा टेस्टी है। तो अब आप इसे टोमेटो सॉस या दही के साथ सर्व करें। ये टोमेटो सॉस जो है ये होममेड टोमेटो सॉस है। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ।
तो आज की अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।